नमस्कार दोस्तों, तो first T twenty international match जो स्कॉटलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेला गया, वन साइडेड आप लोगों ने क्लीन स्वीप करा। सारे अपोनेंट को दोस्तों इजीली हम लोगों ने 100-100 पॉइंट से बीट किया और प्रेडिक्टर ऐप पर भी जबरदस्त प्रेडिक्शन रहे और सारे जितने भी प्रेडिक्शन दिए थे वो एग्जैक्टली सेम रहे। बाकी सेकेंड टी ट्वेंटी मैच दोस्तों दोबारा से वेन्यू सेम रहने वाला है, ईडनबर्ग पे ही होने वाला है। अब इस मैच पे आप लोग कैसे अपने लिए टीम बनाओगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। कुछ high selection percentage players drop होंगे और कुछ low selection percentage player in होंगे। किन्हें हम लोगों ने अपने टीम पर रखना है और कैसे अपने लिए एक परफेक्ट टीम बनाना है, इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग समझ जाओगे। चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वेन्यू पे पिच के रिपोर्ट को समझते हैं। पिच रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों लास्ट टाइम भी मैंने आप लोगों को बताया था कि बैट्समैन फ्रेंडली पिच रहता है, रन बनते हैं यहां पर, ठीक है ना। मैंने आप लोगों को इस वाले मैच से बताया था कि स्कॉटलैंड और आयरलैंड पे रन बने थे, तो इस वाले मैच पे भी रन बनेंगे। स्कॉटलैंड की टीम ने भी ऑस्ट्रेलिया के सामने यहां 154 रन बना दिए और जब ऑस्ट्रेलिया की टीम खेली तब तो आप लोगों ने देख लिया जिस हिसाब से यहां पर बैटिंग किया था ट्रेविस हेड ने, पूरे ही स्कॉटलैंड के बॉलर्स को तबाह कर दिया। सेम सिचुएशन रहने वाली है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया बैटिंग फर्स्ट करेगी तो आप लोग मान के चलो यहां पर 250 रन भी कर सकती है ऑस्ट्रेलिया, 250 रन भी बना सकती है। वहीं स्कॉटलैंड अगर पहले बैटिंग करे तो इस मैच पे स्कॉटलैंड थोड़ा सा यहां पर रन कम बनाएगी, 130 140 के बीच में रहेगी स्कॉटलैंड, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी बॉलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से पेसर को ज्यादा एडवांटेज है स्पिनर के मुकाबले में, इस बात को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। दोनों टीमों की प्लेइंग 11 आप लोगों ने लास्ट मैच में देखा ही है, एक बार मैं रिव्यू करा देता हूं दोनों टीमों की प्लेइंग 11 सीक्वेंस पे, जिस सीक्वेंस पे ये बैटिंग करने आएंगे। जॉर्ज मुनसे और ओलिवर हैरिस आप लोगों को ओपन करते हुए देखते हैं। फर्स्ट डाउन पोजीशन पे ब्रैंडन मैकमुलन आते हैं, फिर रेची बेरिंगटन आते हैं, उसके बाद आप लोगों को मैथ्यू क्रॉस दिखेंगे, फिर माइकल लेस दिखते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को बॉलिंग वाले सेक्शन पे मार्क what दिखेंगे, जैवरिस ये ऑलराउंडर वाले सेक्शन पे है, फिर चार्ली कैसल दिखेंगे, जैस्पर डेविडसन दिखेंगे और ब्राइट व्हील आप लोगों को खेलते हुए दिखेंगे। वहीं ऑस्ट्रेलिया की टीम की अगर मैं बात करूं तो यहां पर जैक फ्रेशर मैकगर्क और ट्रेविस हेड ओपन करते हैं। फर्स्ट डाउन पोजीशन पे मिचेल मार्श आते हैं, फिर जोश इंग्लिश आते हैं, उसके बाद मार्कस स्टोइनिस आते हैं। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहां पर टिम डेविड दिखेंगे, फिर कैमरून ग्रीन दिखेंगे। बॉलिंग वाले सेक्शन पे Sean Abbott, Xavier Bartlett, Adam Zampa और रेली मेरिडिथ आप लोगों को खेलते हुए दिखते हैं। अब सेक्शन वाइज एनालिसिस करते हैं और देखते हैं कौन सा प्लेयर यहां पर इंपॉर्टेंट रहने वाला है।
बाकी आप दोस्तों सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक पक्का से कीजिएगा। इस वीडियो का लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 2000 लाइक, तो आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आता है और आप लोग रेगुलर फॉलोअर हो Crickotologic के, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। बाकी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी पक्का से दबा दीजिएगा। स्कॉटलैंड की टीम पे जॉर्ज मुंसे और मैथ्यू क्रॉस आप लोगों को खेलते हुए देखते हैं। जॉर्ज मुंसे और मैथ्यू क्रॉस, देखो जॉर्ज मुंसे ने 28 रन किए थे, मैथ्यू क्रॉस ने 27 रन किए थे। क्लियर? ओके, इस मैच पे आप लोगों ने देखो जॉर्ज मुंसे का सिलेक्शन परसेंटेज काफी हाई जा रखा है, 80% के आसपास जा रखा है। क्लियर? जबकि 28 रन ही किए थे उसने। वेन्यू पे 31 के एवरेज से खेला है, हेड टू हेड 33 का एवरेज है, बेस्ट स्कोर 35 का, एक मैच में 35 किए, एक मैच में 28 रन किए उसने। ठीक है, बाकी मैथ्यू क्रॉस की बात करूं तो 3 15 18 इसके भी रन नहीं बने हैं, हेड टू हेड 22 का ही एवरेज है और वेन्यू पे भी इसका एवरेज है। आप लोगों ने दोस्तों इन दोनों को ड्रॉप करना है, ठीक है ना। जॉर्ज मुंशे और मैथ्यू क्रॉस, इन दोनों को आप लोग ड्रॉप करके चलोगे, ध्यान रखिएगा हाई सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर को जब तक ड्रॉप नहीं करोगे आप लोग लीग नहीं जीत सकते हो। In fact head to head पे भी ना आजकल थोड़ा सा रिस्क लेना पड़ता है। George Munsey, Matthew Cross head to head पे भी क्लीन ड्रॉप करके चलिएगा, आप लोग इजीली इस लीग को जीतने वाले हो। ऑस्ट्रेलिया की टीम से जोश इंग्लिश दिखेंगे 45, 8, 37, 18, 27। बाकी हेड टू हेड एक ही मैच खेला है, 27 रन किए हैं। जोश इंग्लिश के पास एडवांटेज ये है, देखो मैंने आप लोगों को बताया था लास्ट मैच में भी, जोश इंग्लिश बैटिंग पे आएगा तो अच्छी बैटिंग करेगा, सेकंड डाउन पोजीशन पे खेलने आता है। टॉप ऑर्डर जैसे हो गया, ट्रेविस हेड हो गया, ठीक है, उसके बाद जैक फ्रेशर्स मैकगर्ग हो गया, जैक फ्रेशर मैकगर्ग हो गया, ठीक है, उसके बाद मिचेल मार्श हो गया। ये कैसे खेलते हैं? ये बहुत ही फास्ट खेलते हैं दोस्त, तो इनकी आउट होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। आप लोगों ने देखा जैक फ्रेशर मैकगर्ग जीरो रन पे आउट हुआ, बट ट्रेविस हेड ने क्या किया, यहां पे तबाही ले आए। और मैंने आप लोगों को बोला ही था कि Travis Head, Jake Fraser McGurk और मिचेल मार्श में से एक बंदा यहां पर कैप्टन भी बनकर जाएगा इस मैच पे। क्लियर? तो यहां पर जोश इंग्लिश को लेने का एडवांटेज ये है कि रन तो जोश इंग्लिश बनाएगा, जोश इंग्लिश भी अच्छी बैटिंग करता है, ठीक है। प्लस जोश इंग्लिश के साथ दोस्तों एडवांटेज ये है ना कि ये विकेट कीपिंग करता है। लास्ट मैच में सिर्फ इसे एक ही कैच मिला था जिसके इसे 12 पॉइंट्स थे इसके पास, मतलब 8 पॉइंट मिले थे कैच के। लेकिन इस मैच में एक्सपेक्टेशन है कि इसके पास 2 या 3 कैच तो जाएंगे ही जाएंगे। तो अगर 3 कैच भी जाते हैं तो 24 पॉइंट ये होते हैं, 4 पॉइंट पहले से रहते हैं तो 28 पॉइंट ये हो जाएंगे। प्लस आगे 25 रन कर देता है तो 25 रन पे आप लोगों को कम से कम 35 से लेकर 40 पॉइंट देगा। तो ओवरऑल अगर आप लोग देखोगे तो यहां पर इजीली आप लोगों को 60 प्लस पॉइंट्स देता हुआ दिख सकता है कौन? जोश इंग्लिश। तो आप सभी लोगों ने किसे पिक करना है? जोश इंग्लिश को पिक करके चलना है, इस बात को ध्यान रखिएगा।
बाकी Telegram ग्रुप, कुछ भी डाउट है आप लोगों के मन में कैसे टीम बनाना है या प्रिडिक्शंस को लेकर कैसे प्रिडिक्ट करना है, तो आप सभी लोग मेरे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे लिंक है, लिंक के थ्रू Telegram ग्रुप को पक्का से ज्वाइन कर लीजिएगा। अच्छा, अब देखो prediction वाले ऐप पर आ जाओ। <clears throat> Prediction पे लास्ट मैच में मैंने जैसे बताया था आप लोगों को, बिल्कुल वैसा ही prediction चला था। इस मैच में भी पहला prediction आप लोग क्या लोगे? पहला prediction आप लोग लोगे ऑस्ट्रेलिया विन, ऑब्वियस सी बात है, चाहे जितना मिले। लास्ट मैच में आप लोगों को कितना मिल रहा था? आप लोगों को मिला था ऑस्ट्रेलिया विन पे टेन परसेंट मिला था ना। और मैंने यहां पर आप लोगों को बताया था, जितने लोगों ने वीडियो देखा था उन लोगों को पता होगा, ऑस्ट्रेलिया विन पे टेन परसेंट हम लोगों ने कमाया था। इस मैच में एक क्वेश्चन आप लोगों को मिलेगा, ऑस्ट्रेलिया छह ओवर में चौसठ रन बनाएगा क्या? और इस पे आप लोगों को लगभग लगभग थर्टी परसेंट रिटर्न मिल रहा है अभी के टाइम पे। देख लीजिएगा ऐप खोलकर, नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में स्पोर्ट्स बाजी ऐप का लिंक है, लिंक के थ्रू स्पोर्ट्स बाजी ऐप को पक्का से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो क्वेश्चन है छह ओवर में चौसठ रन बनेंगे क्या, उसे आप लोग यस कर लीजिएगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया का जो टॉप ऑर्डर है, ट्रेविस हेड है, जैक फ्रेशर मैकगर्क है, एक भी बंदा टिक गया एक ही ओवर में तीस रन ठोकने के कैपेबल है। लास्ट मैच में भी हम लोगों ने इसी prediction को खेला था, ऑस्ट्रेलिया विल स्कोर, देखो बावन रन इन छह ओवर मैंने यस बताया था और आप लोगों ने यहां पर फिफ्टी परसेंट कमाया था लास्ट मैच में। इस बात को ध्यान रखिएगा, इस मैच में आप लोगों को थोड़ा सा कम मिल रहा है, लेकिन थर्टी परसेंट तब भी अच्छा खासा अमाउंट होता है, तो पक्का से खेल लीजिएगा इस ऐप। स्पोर्ट्सबाजी ऐप का लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन पे मिलता है, GST free, TS, TDS free, ठीक है। और यहां पर आप लोगों को दो हजार रुपए का फ्री रोल भी मिलेगा, जिसके लिए देखो आप लोगों ने कोई पैसा नहीं देना है। आप लोगों ने क्या करना है, मेगा ग्रैंड लीग कॉन्टेस्ट भी है prediction का, जहां पर कि आप लोग जैसे इस कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करोगे नाइनटी नाइन रुपीज दोगे, आप लोगों को पांच हजार कॉइन मिलेगा, ठीक है ना। क्या मिलेगा? पांच हजार कॉइन मिलेगा। इन फाइव थाउजेंड कॉइन से आप लोगों ने prediction इन्हें ज्वाइन करना है, ठीक है। सपोज करो आप लोगों ने तीन कॉन्टेस्ट तो कम से कम ज्वाइन करने हैं, आप लोगों ने तीन कॉन्टेस्ट ज्वाइन करे और पांच हजार कॉइन आप लोगों का हो गया मैच खत्म होने के बाद से नौ हजार कॉइन, जिसके कॉइन सबसे ज्यादा होंगे वो विनर कहलाएगा। सिंपल सा है दोस्तों, बहुत ही आसान है। देखो नाइनटी नाइन रुपीज लगा के तीन विनर है, पांच सौ रुपए मिल जाएंगे, पांच गुना पैसा हो रहा है, क्या चाहिए आप लोगों को। नीचे कमेंट सेक्शन पे और डिस्क्रिप्शन पे लिंक है स्पोर्ट्सबाजी ऐप का, पक्का से डाउनलोड कर लीजिएगा। चलते हैं अब अपने बैटिंग वाले सेक्शन के एनालिसिस पे। सिंपल सा सेक्शन है, ओलिवर हेयर्स है, ब्रैंडन मैकमुलन है, रिची बैरिंगटन है। इसे देखो एक मैच पे छह का, वेन्यू पे दस को, ओलिवर को ड्रॉप करो।
ब्रैंडन मैकमुलन और रिची बैरिंगटन में से एक प्लेयर इंपॉर्टेंट बन सकता है। लास्ट मैच में एक ने तेईस किए, एक ने उन्नीस किए, स्टार्टअप किया। ब्रैंडन मैकमुलन तो स्टार्टिंग पे बॉलिंग भी करने आएगा, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखिएगा। स्पेशली ये बॉल करने आता है ट्रेविस हेड के लिए, ठीक है ना, ट्रेविस हेड को आउट करने के लिए आता है ब्रैंडन मैकमुलन स्टार्टिंग पे बॉलिंग करने, उस बात को ध्यान रखिएगा। Richie Berrington second down position पे खेलने आता है, अगर देखोगे तो एक 44 के एवरेज से खेलता है इस वेन्यू पे, एक 35 के एवरेज से खेलता है। Head to head Brandon McMullen को देखोगे तो 40 का एवरेज है, इसका 33 का एवरेज है, तो दोनों में से एक तो चल सकता है। मतलब मेगा ग्रैंड लीग पे अगर आप लोग मुझसे बोलोगे कि यार कौन से प्लेयर को लेना चाहिए, किस प्लेयर पर हम लोग रिस्क ले सकते हैं स्कॉटलैंड की टीम से, तो मैं बोलूंगा आप लोगों को ब्रैंडन मैकमुलन या रिची बैरिंगटन में से किसी एक प्लेयर को लेकर चलिएगा, आपका दिन अच्छा हो तो वो प्लेयर आप लोगों को परफॉर्म करके दे सकता है। ऑस्ट्रेलिया के लाइनअप पे आप लोगों को Jake Fraser McGurk, Travis Head, Mitchell Marsh और टिम डेविड देखेंगे। देखो आप लोगों ने जैक फ्रेशर को लेकर चलना है, ट्रेविस हेड को लेकर चलना है, मिचेल मार्श को लेकर चलना है और टिम डेविड को आप लोगों ने ड्रॉप करना है। सिंपल, समझ में आया क्या करना है? कुछ नहीं। Jake Fraser McGurk last match में आउट हुआ था, इसका मतलब यह नहीं है कि इस मैच में भी आउट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। ट्रेविस हेड 80 रन की ताबड़तोड़ पाड़ी, मिचेल मार्श 39 रन की ताबड़तोड़ पाड़ी, टिम डेविड को ड्रॉप करोगे तो यहां से जैक फ्रेशर मैकगर्क हो गया, ट्रेविस हेड हो गया, मिचेल मार्श हो गया, इन तीनों को आप लोगों ने पिक करना है, ठीक है ना। मस्ट पिक रहेंगे ये तीन, मस्ट पिक रहेंगे। हाँ, मेगा ग्रैंड लीग पे चाहो तो जैसे कि मैंने लास्ट मैच में भी आप लोगों को सजेस्ट किया था, मल्टीपल टीम्स बनाते हो तो इन्हें डिफरेंशियली आप लोग पिक कर सकते हो। जैसे एक टीम पे जैक फ्रेशर मैकगर्क और ट्रेविस हेड को पिक करके मिचेल मार्श को ड्रॉप किया है, एक टीम पे आप लोगों ने ट्रेविस हेड के साथ मिचेल मार्श को लेकर जैक फ्रेशर मैकगर्क को ड्रॉप किया है, और एक टीम पे आप लोगों ने जैक फ्रेशर मैकगर्क को ड्रॉप करके ट्रेविस हेड और मिचेल मार्श को अपने टीम पर लिया है। ऐसे तीन कॉम्बिनेशन होते हैं लास्ट मैच पे, तो जैक फ्रेशर मैकगर्क जिस टीम पे आप लोगों का ड्रॉप रहता वो वाली टीम आप लोगों की थोड़ी सी यूनिक टीम होती, बस वही एक जो हाई सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर निकला था उसके बदले आप लोगों के टीम पे अगर वॉट होता या कोई ऐसे प्लेयर होते जिसके स्कॉटलैंड ने अच्छा किया तो आप लोगों की विनिंग प्रोबेबिलिटी बहुत हाई हो जाती। क्लियर? तो स्मॉल लीग पे तो Jake Fraser McGurk, Travis Head, Mitchell Marsh तीनों को लेकर आप लोग चलोगे। ओके, बाकी ऑलराउंडर वाला सेक्शन यहां पर देखो, माइकल लिस्क को अगर मैं बात करूं तो लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं किया था, बाकी वेन्यू पे 15 मैच पे 19 का एवरेज है, 14 विकेट है, प्लेयर अच्छा है, मतलब इसे ट्राई किया जा सकता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्लियर? ये भी एक प्लेयर है जिसे आप लोग ट्राई कर सकते हो। सिलेक्शन परसेंटेज डाउन हो गया है माइकल लेस का ना, सिलेक्शन परसेंटेज डाउन हो गया है, अब इस बात को ध्यान रखिएगा, बट आप लोग ट्राई कर सकते हो। जैक जार्विस, इसे आप लोगों ने ड्रॉप कर देना, ठीक है, ये कुछ नहीं करेगा, दो ओवर कराए थे, ताबड़तोड़ पिटाई हुई, बैटिंग में भी काफी नीचे खेलने आता है, तो जैक जार्विस को छोड़ो आप लोग, माइकल लेस को आप लोग ट्राई कर सकते हो, मतलब लो सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर बता रहा हूं जो कि चल सकते हैं।
ऑस्ट्रेलिया की टीम पे मार्कस स्टोइनिस और कैमरून ग्रीन, ये दोनों मिलके चार ओवर करते हुए दिखेंगे आप लोगों को, ठीक है ना। चार ओवर इन दोनों के बीच में शेयर होगा। अब जब ओवर शेयर होगा ना तो एक ना एक बंदा यहां पर विकेट भी निकालेगा। लास्ट मैच पे कैमरून ग्रीन ने निकाला था, क्या पता इस मैच में आप लोगों को मार्कस स्टोइनिस निकालता हुआ दिखे, इस बात को ध्यान रखेगा। मार्कस स्टोइनिस के साथ एडवांटेज ये है कि Marcus Stoinis third down position पे खेलने आता है, Cameron Green fifth down position पे खेलने आता है, तो इसीलिए ज्यादा प्रोबेबिलिटी, मतलब एक को पिक करना है तो मैं बोलूंगा आप लोगों को सेवेंटी थर्टी का रेशियो है। मतलब अगर मैं दस टीम बनाता हूं तो सात टीम पे मैं मार्कस स्टोइनिस को लूंगा, तीन टीम पे मैं कैमरून ग्रीन को लेकर चलूंगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी गिव अवे का क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, इस मैच पे मार्कस स्टोइनिस कितने रन बनाएगा? अगर आप लोगों को लगता है बीस रन बनाएगा और एक विकेट निकालेगा, बाईस रन देके, तो कमेंट कर दीजिएगा सही जवाब आप लोगों को यहां पर पचास हजार का कैश अवार्ड विन करा सकता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। क्लियर? बाकी वीडियो को लाइक करना है आप लोगों ने, स्पोर्ट्सबाजी ऐप को डाउनलोड करके रखना है और चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखना है, ध्यान दीजिएगा। बॉलिंग वाला section simple, Adam Zampa, Riley Meredith, Sean Abbott और जेवियर बार्टलेट, ये चार बॉलर है, ठीक है। चारों बॉलर्स को आप लोगों ने पिक करना है, कोई इस पे लॉजिक नहीं है। देखो एडम जैम्पा को दो मिले थे, राइली मेरेडिथ को एक मिला था, सीन अबट को तीन मिले थे, जेवियर बार्टलेट को दो मिले थे, सभी को मिलना है wicket. Clear? Captain vice captain किसे रखना है वो भी मैं बताता हूं। तो Adam Zampa, Riley Meredith, Sean Abbott, Xavier Bartlett, आंख बंद करके चारों को पिक करना है। स्कॉटलैंड के टीम पे मार्क वॉट दिखेंगे, सबसे एक्सपीरियंस बॉलर है। मैंने लास्ट मैच में भी बताया था, अगर कोई एक बॉलर पिक करना है स्कॉटलैंड के टीम से तो मार्क वॉट रहेगा, और उसे ही दो विकेट मिले थे, दो ओवर पे ही दो विकेट निकाल लिए थे उसने। क्लियर? बाकी चार्ली कैसल की अगर मैं बात करूं तो देखो इन सब का पहला मैच था, ब्रैड व्हील भी ठीक है बॉलर, जैस्पर डेविडसन और चार्ली कैसल के पहले मैच थे, कुछ खास किया नहीं इन्होंने। बाकी मैं देख रहा था लिस्ट ए पे भी परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है, इन दोनों को ड्रॉप किया जा सकता है। मार्क वॉट यहां पर आप लोग ट्राई कर सकते हो, ठीक है। दो चार, मतलब टोटल मैं आप लोगों को बता रहा ना, चार प्लेयर है, एक तो मार्क वॉट हो गया और ब्रैड व्हील हो गया, इन दोनों में से एक बॉलर को ट्राई किया जा सकता है, मार्क वॉट और ब्रैड व्हील, ठीक है ना, ये दोनों बॉलर है, इन दोनों बॉलर्स में से किसी एक बॉलर्स को आप लोग ट्राई कर सकते हो। बाकी टीम कैसी होनी चाहिए उस चीज को देख लीजिए। टीम की अगर मैं बात करूं तो जोश इंग्लिश है, Mitchell Marsh, Travis Head, Jake Fraser McGurk, Marcus Stoinis है, कैमरून ग्रीन भी है। आप लोग चाहो तो यहां से कैमरून ग्रीन को हटा के एक स्कॉटलैंड का कोई प्लेयर ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना। बाकी सीन अबट है, एडम जम्पा है, मार्क वॉट है, जेवियर बार्टलेट है, राइली मेरेडिथ है। राइली मेरेडिथ को मैंने दोस्तों कैप्टन दिया है और सीन अबट को मैंने वाइस कैप्टन दिया है। ये कब है? ये अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम बैटिंग फर्स्ट करती है तो ध्यान रखिएगा, नहीं ऑस्ट्रेलिया की टीम बॉलिंग करती है पहले तो, ठीक है।
तो आप लोगों ने इन्हें सीवीसी करना है। ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बैटिंग करने आ जाती है तो इन तीनों में से एक आप लोगों का कैप्टन निकल के आएगा और इन दोनों में से कोई एक आपका वीसी निकल कर आ जाएगा उस कंडीशन पे, ठीक है। बाकी कैमरून ग्रीन के बदले आप लोग यहाँ पर लेस को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। स्कॉटलैंड के टीम का लेस को आप लोग ट्राई कर सकते हो, एक यूनिक पिक हो जाएगा, मतलब दो पिक हो जाएंगे ना मार्क वुड, ठीक है। या आप लोग बैटिंग वाले सेक्शन पे भी ट्राई कर सकते हो, दो प्लेयर मैंने बताया था, मैकुलम और बैरिंगटन जो भी थे। क्लियर, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी वीडियो पसंद आई है तो दोस्तों वीडियो को लाइक पक्का से कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पक्का से दबा दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।